दोस्तों, क्या आपके साथ ऐसा होता है कि आप एग्जाम में तो आंसर शीट की सारे पेजेस भर करके आते हैं, लेकिन जब रिजल्ट आता है तो पता चलता है कि marks उतने नहीं आए हैं जितना आपने एक्सपेक्ट किया था, या marks बहुत कम आए हैं। क्या आपके साथ कभी ऐसा भी होता है कि आंसर्स तो आपको सारे आ रहे थे, राइट, लेकिन आप पूरे आंसर्स को लिख नहीं पाए क्योंकि टाइम कम पड़ गया? अगर आपके साथ ऐसा होता है तो this is the video for you. इसके साथ ही साथ आज हम लोग इस वीडियो में CBSE BOARD के 2020 एंड 2022 के TOPPERS के एसएसटी के आंसर शीट की एनालिसिस करेंगे और इसके साथ ही साथ CBSE BOARD में आंसर शीट्स कैसी चेक करी जाती हैं, इसको लेकर के ढेर सारे मिथ्स हैं, ढेर सारी गलतफहमियां हैं, तो इनको भी हम लोग देखेंगे कि CBSE BOARD में आंसर शीट्स बहुत स्ट्रिक्टली चेक की जाती हैं या कैसा कुछ, क्या कुछ होता है। आइए आज की इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, हाउ TOPPERS राइट आंसर्स। तो ये बहुत जरूरी होता है क्योंकि मुझे पता है आप लोग खूब पढ़ाई करते हैं, खूब मेहनत लगा के, दम लगा के पढ़ाई करते हैं, बट कई बार marks उतने नहीं आ पाते हैं जो आपने एक्सपेक्ट किया है, राइट। तो देखिए TOPPERS के आंसर शीट के एनालिसिस करते हैं। तो पहले देखिए ये CBSE BOARD की आंसर शीट है, आपको ये दिख रहा होगा, सोशल साइंस का यह सब्जेक्ट कोड है अपना। और ये जो 2020 में जो पेपर हुआ था एटीन्थ मार्च को हुआ था, आप लोगों का इस बार सेवन्थ मार्च को होने वाला है, राइट। और ये जो होता है अपना कोड नंबर होता है, क्वेश्चन पेपर का कोड नंबर होता है। जब आपका बोर्ड का क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो उसमें कोड नंबर होगा जो उसे देख के भरना होता है। खैर, इन सब बोर्ड की आंसर शीट का फर्स्ट पेज कैसे फिल करना है, इसको हम लोग एग्जाम से दो तीन दिन पहले एक मैं वीडियो बना दूंगा, आप लोग देख लेना। पहले हम आज answer writing पे फोकस करते हैं। तो now will move to the next slide and see how how toppers write answers. तो नेक्स्ट रहा हमारा ये, आइए ये देखिए, ये CBSE की, ध्यान दीजिए, ये रहा आपका CBSE 2020। ये सारे पेजेस भी इस तरह से आ, marks बने होते हैं ताकि कोई धांधली ना होने पाए। तो बेसिकली ये 2020 का आंसर शीट है topper की, हम लोग इसे इसकी एनालिसिस करते हैं, इसको देखते हैं। देखिए जैसा कि इस बार के भी अपने आपके एसएसटी के पेपर में कई सेक्शंस होते हैं। देखिए सेक्शन नंबर वन है, बेसिकली सेक्शन ए है। तो मैं तो आपको देखिए कितना कितना नीटली topper ने कितना नीटली आंसर आंसर्स लिखा है कि एग्जामिनर को हर जगह राइट करना पड़ा। एग्जामिनर की मजबूरी बन गई कि।
रॉन्ग का साइन वो लगा ही ना पाए। और देखिए कितनी क्लैरिटी के साथ आंसर लिखा गया है। सबसे पहले सेक्शन लिखा है, सेक्शन लिखने के बाद इन्होंने अंडरलाइन करा है। मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा सेक्शन लिखने के बाद अंडरलाइन तो करिए, लेकिन एक लाइन आप छोड़ करके तब आंसर लिखना शुरू करिए। और जहां तक वन मार्कर की बात है, सारे वन मार्कर हैं, आप लोग जानते हैं ट्वेंटी वन मार्कर होते हैं, है ना। और सब, और दूसरी जरूरी चीज, नीटली तो लिखना ही है। देखिए कहीं पे भी काट पीट नहीं हुई, बिल्कुल भी कहीं भी काट पीट नहीं हुई। और ये मार्जिन्स, ये देखिए ये मार्जिन्स, ये मार्जिन्स आप जरूर बनाएं। ये मार्जिन्स क्यों बनाना चाहिए, इसको हम लोग आगे अभी डिस्कस करेंगे। और मार्जिन में कितनी जगह छोड़नी है इसको आप देख लीजिए, वन सेंटीमीटर आप लेफ्ट में जगह छोड़ सकते हैं और वन सेंटीमीटर आप राइट में जगह छोड़ सकते हैं आंसर शीट के, राइट। तो आप स्केल वगैरह लेके जाएं और इस तरह से मार्जिन जरूर बनाएं। चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं। आप लोग नोटिस करना कि कितना नीटली, कितना नीटली इन्होंने लिखा हुआ है। नेक्स्ट देखिए, ये नेक्स्ट पेज है। एग्जामिनर को कहीं मौका ही नहीं दिया। और हैंड राइटिंग देखिए इनकी बहुत अच्छी नहीं है, बट जो भी लिखा है क्लियर लिखा है। तो आप लोग भी कोशिश करिए कि जो भी लिखिए बहुत ही साफ सुथरा हो, काट पीट बिल्कुल ना हो। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं, अभी हम लोग वन मार्कर ही देख रहे हैं। देखिए फिफ्टींथ, सिक्सटीन, सेवनटीन्थ, नाइनटीन्थ। नेक्स्ट देखिए, एक इनसे भी जो टॉपर होते हैं, एक मिथ होता है कि जो टॉपर होते हैं वो गलतियां नहीं करते। देखिए जो टॉपर हैं उनसे भी काट पीट हुई, लेकिन देखिए इन्होंने कितनी क्लेवरली, कितनी साफ सफाई से काट पीट करा है कि ऑड नहीं लग रही है आंसर शीट, है ना। तो मान लीजिए अगर गलती हो भी जाती है थोड़ी बहुत, तो उसको बहुत ज्यादा, कुछ लोग ऐसे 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 काटने लगते नहीं, ऐसे नहीं करना है। एक सिंपल सी लाइन खींच दो। मान लो जैसे कि आपने लिखा इंटरेस्ट, इंटरेस्ट गलत हो गया, सिंपल से एक लाइन खींच दो, और ऐसा ना हो कि ऑड दिखे, वो ऑड नहीं दिखना चाहिए, बहुत ही नीटली कर दीजिए, राइट। अब हम लोग ये और ये रहा हमारा 2020 का। अब हम लोग इस पेज पे आ चुके हैं जहां पे जैसे CBSE BOARD की कॉपी कैसे चेक होती है उसको लेकर के ढेर सारे मिथ्स होते हैं, राइट। जैसे कहा जाता है कि CBSE BOARD में आप कुछ भी आंसर लिख करके चले आओ कुछ न कुछ नंबर मिल जाएंगे, ऐसा नहीं होता। ऐसा मैं इसलिए बोल सकता हूं क्योंकि मेरा as a school teacher experience तो है ही है, CBSE BOARD का कॉपी भी चेक करने का मुझे कई बार मौका मिला है, तो मैं उस, उस एक्सपीरियंस से आपको बता सकता हूं कि जो कॉपी चेकर्स होते हैं, यानी इनको सीबीएसई का जो मैनुअल होता है उसमें इवैल्यूएटर वर्ड का इस्तेमाल होता है। जो कॉपी चेकर्स होते हैं यानी जो इवैल्यूएटर्स होते हैं उनको एक मैनुअल दिया जाता है और उस मैनुअल को उनको before they check the answer sheets board की उनको पढ़ना होता है, राइट। और इतना ही नहीं, हर एक, हर पांच, हर पांच इवैल्यूएटर पे, यानी हर पांच इवैल्यूएटर का एक हेड होता है जिसे हेड एग्जामिनर। आइए खुद देख लीजिए क्या लिखा है। देखिए, the head examiner देखिए, the head examiner must go through the first five answer books evaluated by each evaluator on the first day. यानी जैसे मैंने कॉपी चेक कर दी तो मेरे जैसे पाँच इवेल्युएटर होंगे जिसका, जिनका एक हेड होंगे, जिन्हें हेड एग्जामिनर बोला जा, बोला जाता है, और वो हमारी कोई भी कॉपी रैंडम उठा करके चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आ, कैसी चेक हो रही है। अगर मान लीजिए गलती हुई तो एक बार आ, समझा दिया जाता है, वार्निंग दे दी जाती है कि इस तरह की गलतियाँ मत करें, क्योंकि बच्चों के फ्यूचर के साथ खेल नहीं सकते आप, राइट। अगर मान लीजिए फिर भी गलतियाँ मिलती हैं तो ऐसे टीचर को बार कर दिया जाता है, यानी बोर्ड की कॉपी चेक करने की परमिशन नहीं दी जाती है। आइए कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें देखते हैं। देखिए उसके बाद दूसरा आपका यह है इफ अ क्वेश्चन, देखिए CBSE BOARD कितना आ, आप लोगों के, आप लोगों का साथ दे रहा है। देखिए कैसे, if a question has parts, अच्छा हाँ, इस पे तो, इस पे तो ये बताना है मुझे कि जो आप लोगों से मैंने बोला था ना कि लेफ्ट और राइट में वन सेंटीमीटर छोड़ करके आप मार्जिन्स बना दीजिए, वो इसकी बात है। देखिए if a question has parts, कई बार होता है ना कि फाइव मार्कर में दो क्वेश्चन दे देते हैं, टू मार्क्स और, और उसको डिवाइड करते हैं टू मार्क्स एंड थ्री मार्क्स में। तो अगर पार्ट्स हैं तो देखिए क्या होता है, if a question has parts please award marks on the right hand side, यानी आंसर शीट के राइट हैंड साइड पे, जैसे मान लीजिए टू मार्कर और फाइव मार्कर है तो टू मार्क्स डेफिनेशन एक्सप्लेनेशन के हो गया और थ्री मार्क्स कैरेक्टरिस्टिक के हो गए। फॉर एग्जांपल जैसे क्वेश्चन आ गया explain federalism and write its characteristics, तो क्वेश्चन के दो पार्ट हो गए, राइट। तो टू और थ्री फाइव होगा, तो टू और थ्री तो यहां लिखना होगा, लेकिन अगर टोटलिंग करके five marks left hand side में लिखना होगा। ऐसे पढ़ के देखते हैं, if a question has parts please award marks on the right hand side, जैसे मैंने यहां पे लिख दिया for each part marks awarded for the, for each part, तो यहां लिख दिया टू मार्कर, यहां टू, टू हो गए डेफिनेशन या एक्सप्लेनेशन के, थ्री हो गए कैरेक्टरिस्टिक्स के, है ना। उसके बाद each part marks awarded for different parts of the question should be then, then be totaled up and written in the left hand side. जैसे फाइव मार्कर था, टू मार्क, टू और three, two mark for explanation, three mark for characteristic या फीचर्स, उसके बाद टोटल करके लेफ्ट हैंड साइड में लिखा जाता है। तो इसलिए जरूरी है कि आंसर शीट पे आप वन centimetre left and one centimetre right पे आप मार्जिन जरूर छोड़ें। चलिए आगे देखते हैं। हम्म। अगला है, देखिए, देखिए कितनी अच्छी बात है, आ, यहाँ पे CBSE BOARD ने मैनुअल में दे रखा है। हम्म, ये वाला देखिए क्वेश्चन, ये नाइन्थ पॉइंट देखिए, if a student has attempted, ध्यान दीजिए, has attempted an extra questions Answer of the questions deserving more marks, मैं समझा देता हूं। बेसिकली जैसे आप मान लीजिए कि इसमें मैं, मैंने इस तरह का एक एग्जाम्पल लिया भी है, जो लास्ट क्वेश्चन है 5 मार्कर, उसमें क्वेश्चन नंबर टेन ए और क्वेश्चन नंबर टेन बी है। तो अगर आपने मान लीजिए क्वेश्चन नंबर टेन ए और क्वेश्चन नंबर टेन बी आपने दोनों अटेम्प्ट कर दिया, तो अगर मान लीजिए क्वेश्चन नंबर टेन ए में आपको 5 marks मिल रहे हैं और क्वेश्चन नंबर टेन बी में आपको केवल 3 ही marks मिल रहे हैं 5 मार्कर में, तो जिस क्वेश्चन में ज्यादा marks आपको मिल रहे हैं उसका इवेल्युएशन किया जाएगा, वो, वो, वो वाले marks ऐड किए जाएंगे। अभी आएगा तो उसको, अ, हम लोग समझ लेंगे, है ना। अगला देखते हैं, देखिए ध्यान दीजिए, CBSE BOARD आप लोगों पे कितनी मेहरबानी करता है, हम सभी आपके साथ हैं। Please do not hesitate to award full marks if the answer deserves it, यानी CBSE BOARD इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि भैया marks बच्चों के मत काटो, राइट। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। Every examiner has to necessarily do evaluation work for full working hours. खैर ये आपके काम का नहीं है, राइट, ये आपके काम का नहीं है, आपके काम का यही था जैसे मैंने बताया, है ना। तो आई होप जो मिथ्स हैं, बेसिकली मैं यही समझाना चाह रहा था, CBSE BOARD लीनियंट है। लीनियंट है इसका मतलब ये नहीं होगा आप कुछ भी लिख के चले आएंगे, है ना। वो हेड एग्जामिनर पकड़ लेते हैं, तो कोई टीचर चाह के भी आ, गलत, अगर आपने रिलेवेंट लिखा तो उसके marks तो मिल जाएंगे, अगर इरेलीवेंट लिखा है, कुछ कुछ और रहा है, कुछ और लिख रहे हैं, तो फिर marks नहीं मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अब हम लोग देखेंगे 2022 के TOPPERS के आंसर शीट। हम आगे बढ़ते हैं। देखिए ये 2022 का क्वेश्चन पेपर है, इसमें मैंने 2 मार्कर और 5 मार्कर लिए हैं, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे। देखिए 2 मार्कर, ये देखिए 2 marks वाला जो क्वेश्चन है इसको 40 वर्ड्स में लिखना है, और ये जो 5 मार्क वाला क्वेश्चन है उसको 120 वर्ड्स में लिखना है। तो इस साल भी जो आ, जो आपका 2 मार्कर आएगा उसमें आपको 2 मार्कर क्वेश्चन का आंसर कितना होना चाहिए, 40 वर्ड्स में होना चाहिए, और जो 5 मार्कर है उसका 120 वर्ड्स में होना चाहिए। तो अब आप कहोगे सर मैं एग्जाम में आंसर लिखूंगा कि वर्ड्स काउंट करूंगा? गुड क्वेश्चन, राइट। बताते हैं, देखिए इसको हम थोड़ा सा पिछली वाली स्लाइड में चल के समझते हैं। ये देखिए अब ये वाला, ये आंसर शीट है। तो जब आप 1 सेंटीमीटर का लेफ्ट और राइट में बना देंगे तो याद रखिए कि इस तरीके से आप लिखिए, अपनी हैंड राइटिंग का साइज इतना रखिए कि एक लाइन में, एक लाइन में 7 टू 8 वर्ड्स आने चाहिए, एक लाइन में 7 टू 8 वर्ड्स आने चाहिए, और इससे ज़्यादा मत लिखिए, नहीं तो एकदम हौच पौच हो जाएगा। देखिए जैसे दो वर्ड्स के बीच में एक जो गैप है उसको मेंटेन करके, देखिए ये तो मान लीजिए 1 मार्कर है, ये देखिए, ये देखिए कैसे लिखा है इन्होंने, हेडिंग डाली है, कीवर्ड्स अंडरलाइन किया, देख रहे हैं आप लोग। ऐसे क्लियरली नीटली लिखना होता है, इस यानी दो वर्ड्स के बीच में स्पेस होना चाहिए, और 7 टू 8 से ज्यादा मत लिखिए। जैसे एक बार हम लोग काउंट करते हैं, देखिए जैसे 1 2 3 4 5 6, इन्होंने 6 ही लिखा है, तो मैक्सिमम 8 लिखना है। कोशिश करो, अगर 6 7 में हो रहा तो 6 7 ही करिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जब आपको पता है एक लाइन में, एक लाइन में 7 या 8 वर्ड्स आते हैं तो उसी हिसाब से आपको पता चल जाएगा। अगर एक लाइन में 8 आता है तो आपको, अगर 7 आता है तो 7 5 जा 35, तो एंड 7 5 जा 35 एंड 7 8 जा।
सेवन फाइव या thirty five and seven six या फोर्टी टू हो जाएगा। तो फाइव या सिक्स लाइन्स टू मार्कर के लिए लिख सकते हैं। उसी तरह फाइव मार्कर में भी आप गेस कर सकते हैं कि एक लाइन में अगर फाइव, सॉरी, एक लाइन में अगर हमारा देख लीजिए आपका सेवन आता है, एट आता है, उसी हिसाब से आप डिवाइड कर लीजिए, उतनी ही लाइन लिखना होगा आपको। तो इस तरीके से जो प्रॉब्लम हम लोगों ने शुरुआत में डिस्कस करी थी कि टाइम कम पड़ जाता है आंसर आते हुए भी, क्योंकि देखो अगर मान लीजिए कोई थ्री मार्कर आंसर है तो उसको अगर आप सिक्सटी, अब थ्री मार्कर भी आएगा आप लोगों का, सिक्सटी वर्ड से ज्यादा लिखेंगे तो उसमें थ्री मार्क्स ही मिलेगा ना, उससे ज्यादा तो मिल ही नहीं सकता। और दू-, इसका दूसरा नुकसान क्या है? दूसरा नुकसान है कि दूसरे क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए टाइम कम पड़ जाएगा, है ना। तो इसलिए वर्ड लिमिट को जरूर फॉलो करिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा है, हम देखते हैं, ये रहा क्वेश्चन अपना 2022 के बोर्ड का सेक्शन ए। ये टू मार्कर है, इसमें केवल एक क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। देखिए क्वेश्चन क्या है, mention any two impacts of the first world war on Indian economy. Question को, सबसे जरूरी बात है क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना। क्वेश्चन क्या कह रहा है, any two, any two impact, any two impacts of the first world war on Indian economy. इसके थ्री पार्ट्स हैं, टू इंपैक्ट्स बताने हैं फर्स्ट वर्ल्ड के, वर्ल्ड वॉर के इंडियन इकोनॉमी पे, राइट। तो इंडियन इकोनॉमी पे क्या दो इंपैक्ट पड़े फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि ये क्वेश्चन किस चैप्टर से है, ये चैप्टर की शुरुआत में ही है, फटाफट कमेंट करें आप। चलिए अब देखते हैं कि टॉपर ने इस आंसर को कैसे अप्रोच किया है, राइट। तो ये रहा आंसर, ध्यान दीजिए आप लोग, ये रहा आंसर। हाँ, यही मैं आप लोगों से चर्चा कर रहा था कि जैसा आपने लिख दिया सेक्शन ए, सेक्शन ए लिखने के बाद एक लाइन छोड़िए और मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि अलग कलर की पेन से हाईलाइट कर दीजिए सो दैट एग्जामिनर को क्लियरली दिखे। देखिए एग्जामिनर आप, आपके लिए तो आपकी एक आंसर शीट है, लेकिन एग्जामिनर के पास ढेर सारी आंसर शीट्स होती हैं, तो उनका काम जितना आप आसान बनाओगे, साफ साफ लिखोगे, हैंड राइटिंग अच्छी रहेगी। अब देखिए, अब देखिए उन्होंने कैसे किया है, सेक्शन ए लिखा है, अब क्वेश्चन नंबर जरूर लिखना होता है, क्वेश्चन नंबर आपने लिखा एकदम नीटली, उसके बाद आपने हेडिंग डाली, हेडिंग को आपने क्या किया, अंडरलाइन कर दिया, ठीक है। और उसके बाद हेडिंग के, को तो अंडरलाइन आपने किया ही, हेडिंग को अंडरलाइन करने के साथ साथ ही आप देखिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वो फाइव मार्कर में डिस्कस करेंगे, जैसे इंपॉर्टेंट सेंटेंस हुआ उसको भी हाईलाइट करिए, है ना, और इंपॉर्टेंट कीवर्ड हुआ उसको भी हाईलाइट करिए, है ना। अब देखिए जैसे इन्होंने लिखा है the first world war created a new economic and political, देखिए new economic and political situation. अब इसमें इन्होंने हाईलाइट किया, देखिए दो पॉइंट्स बना के लिख दिया आंसर, प्राइसेस एंड एक्सपेंडिचर। इस तरीके से आपको नीटली आंसर लिखने हैं। चलिए अब हम लोग फाइव मार्कर देखते हैं और उसको डिस्कस करते हैं। एंड फाइव मार्कर क्वेश्चन रहा ये, ये सेक्शन सी, ये सेक्शन सी है और ये फाइव मार्कर क्वेश्चन है जिनका आंसर आपको लिखना होता है वन ट्वेंटी वर्ड्स में। अच्छा ये देखिए ध्यान से, ये आपका क्वेश्चन पेपर का कोड होता है, राइट।
चलिए अब हम लोगों ने टॉपर का ये वाला क्वेश्चन लिया है, क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन का ए और बी है, और टॉपर ने कौन सा सॉल्व किया है? टॉपर ने सॉल्व किया है क्वेश्चन नंबर टेन का बी। आइए देखते हैं, ये देखिए क्वेश्चन नंबर टेन का बी। अब देखिए एक चीज, इसको मैंने जानबूझ के ले लिया था, हालांकि इसका आंसर हम लोग नहीं देखने वाले हैं। अब देखिए, अब जैसे सेक्शन चेंज हुआ, सेक्शन सी है, इससे पहले जाहिर से पहले इससे पहले सेक्शन बी रहा होगा, सेक्शन बी खत्म हुआ, देखो इन्होंने तीन लाइन छोड़ी है और अलग कलर की पेन से हाईलाइट किया है, सो दैट एग्जामिनर को क्लियरली दिख जाए, क्योंकि एग्जामिनर भी कॉपी चेक करते करते थक जाते हैं, इसमें नुकसान कितना होगा। मान लीजिए एक भी क्वेश्चन का आंसर छूट गया, यानी एग्जामिनर ने ओवरसी कर दिया, तो नुकसान आपका होगा, राइट। तो एग्जामिनर के लिए जितना आसान हो सके उतना आसान बनाइए, क्योंकि एग्जामिनर की जगह अगर आप अपने आप को रख के देखिए, जिसको नीटली एकदम बढ़िया अच्छी हैंड राइटिंग में लिखा है, और एग्जामिनर के लिए आप जितना आसान बना दोगे कॉपी चेक करना, उतने अच्छे मार्क्स आपको मिलेंगे, है ना। चलिए वह देखते हैं आगे, जो क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा उसका आंसर देखते हैं। उसका आंसर रहा ये। ये देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन उन्होंने कौन सा अटेम्प्ट किया है देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर टेन का बी, क्वेश्चन नंबर टेन का बी, तो इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर कौन सा है, ए है बी है, वो भी मेंशन करिए। तो आइए पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, पीछे चल के क्वेश्चन पढ़ लेते हैं कि क्वेश्चन क्या था एग्जैक्टली। देखते हैं क्वेश्चन, और क्वेश्चन रहा हमारा ये क्वेश्चन नंबर टेन का बी। क्वेश्चन नंबर टेन का बी क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन ये रहा, बी ये रहा हमारा। हाउ आर, ध्यान दीजिए क्वेश्चन, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना बहुत जरूरी है अच्छे मार्क्स लाने के लिए। How are formal sources of credit different from informal sources of credit. देखिए क्वेश्चन का वन पार्ट हुआ, दूसरा पार्ट क्या है, explain with example. So formal sources of credit को डिफरेंशिएट करना है informal sources of credit and explain with example, right. तो इसके तीन पार्ट्स हो गए बेसिकली। पहले तीन पार्ट नहीं, दो पार्ट हुए। पहले पार्ट में फॉर्मल और इनफॉर्मल सोर्सेस ऑफ क्रेडिट को डिफरेंशिएट करेंगे, उसके बाद हम इसके एग्जाम्पल देने हैं। देखिए टॉपर ने कैसे आंसर दिया है ये देखते हैं। चलिए ये रहा आंसर। अब देखिए उन्होंने कितने नीटली, कितना बढ़िया। अब देखिए पहला लिखा फॉर्मल सोर्सेस, इसको देखिए अलग कलर से अंडरलाइन कर दिया। फिर इनफॉर्मल सोर्सेस, देखिए कितना अच्छा टेबल बना के, जो हम लोग बात करते हैं कि पॉइंट्स में आंसर लिखना चाहिए, देख रहे हैं आप ये पॉइंट्स में। अब उसके बाद पॉइंट्स तो इन्होंने बनाया ही, इसके बाद देखिए उन्होंने पहला सुपरविजन का फर्क होता है दोनों में। फॉर्मल में कोई सुपरविजन नहीं होता, सॉरी फॉर्मल सुपरविजन होता है, इनफॉर्मल में कोई सुपरविजन नहीं, कोई रूल्स वगैरह। अगर आप प्राइवेट मनी लेंडर से पैसा लेने जाएंगे तो अपनी मनमर्जी की टर्म्स एंड कंडीशंस, क्योंकि वो अनरेगुलेटेड अनऑर्गेनाइज सेक्टर है ना। उसी तरह से प्रेवलेंस, प्रेवलेंस में क्या होता है, क्या लिखा है ये, हाँ, यानी जो फॉर्मल सेक्टर है, फॉर्मल सेक्टर है नहीं, बैंक्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, वो अर्बन एरिया में अवेलेबल होते हैं और रूरल एरिया में तो मनी लेंडर ही मिलेंगे आपको। Rate of interest, rate of interest formal में देखिए कितना नीटली इन्होंने पहले पॉइंट्स बनाया फिर उसको एक्सप्लेन कर दिया। और नॉर्मली हम लोगों के आसपास के जो लोग होते हैं उन्होंने ये मिसकंसेप्शन फैलाया है कि आप ढेर सारा भर के कुछ भी लिख दो, कुछ भी लिखोगे तो आपको मिल जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट मार्क्स, वो भी आ, जो जनरल मार्किंग होती है वो ऐसे कर देंगे तो नुकसान आपका ही होगा, है ना। इसलिए जितना कन्वीनियंट हो सके उतना कन्वीनियंट बनाइए। चलिए अगले पेज पे चलते हैं, देखते हैं इन्होंने और कैसे लिखा है। अगले पेज पे देखिए क्या है। अगले पेज पे देखिए फिर उन्होंने फिर पीछे भी लिखा था इन्होंने, देखिए अगले पेज पे फिर इन्होंने कितना कन्वीनियंट बना दिया, फॉर्मल सोर्सेस, इनफॉर्मल सोर्सेस, उसके बाद रिकॉर्ड्स की बात करी है, रिकॉर्ड कीपिंग की बात करी है, है ना, फिर सर्विस कंडीशंस की बात करें, फिर कोलेटरल की बात करी है, और फिर उसके बाद एग्जाम्पल कहा था, एग्जाम्पल भी दे दिया। देख रहे हैं आप। तो इस तरीके से नीटली कि जितना आप कन्वीनियंट आप बनाएंगे एग्जामिनर के लिए। उसके बाद फिर देखिए सेक्शन डी आ गया, तो क्या किया इन्होंने, थ्री लाइंस छोड़ करके फिर दूसरा सेक्शन शुरू किया। तो दोस्तों इस तरीके से अगर हम देखें ध्यान से तो कितना उन्होंने साफ सुथरा लिखा। एक चीज आप लोग नोटिस, आप लोगों ने नोटिस किया कि इस टॉपर ने एग्जामिनर को मौका ही नहीं दिया कि कहीं पे वो गलती निकाल सके। देखिए कहीं क्रॉस का, कहीं आपको क्रॉस का मार्क्स ही नहीं मिलेगा। देखिए हर जगह राइट, हर जगह राइट, काटने का मौका ही नहीं दिया एग्जामिनर को। तो इस तरीके से अच्छी पढ़ाई करेंगे तो सारे क्वेश्चन के आंसर आएंगे। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं। दोस्तों मैं इस तरह की वीडियो बनाता रहता हूं। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगी हो तो please subscribe let's score 100 and like the video. आज के लिए इतना ही दोस्तों। Keep learning, keep scoring full marks. Thank you so much.